कर्नल वी एच सिसोदिया व सूबेदार एआईजी लालचंद पारिक के मार्गदर्शन में बच्चों की नौवीं से ही कैरियर काउंसलिंग करके उन्हें उच्च दर्जे की डिफेंस की तैयारी करवाई जाती है। इस साल 23 बच्चों ने आर्मी की भर्ती पास की। Address Gyan Jyoti public school एवं डिफेंस व sports academy, CBSE affiliated English medium, नजदीक Darba bus stand, Manak Diwan. Contact number triple nine two five seven double one double one, eight nine two nine double five double one double one.
नमस्कार, मैं हूँ प्रमोद और आप देखना शुरू कर चुके हैं the Sadaknama dot com. हरियाणा स्टाफ सेलेक्शन कमीशन की तिरपन सौ इक्कीस पदों पर चालीस भर्तियाँ हैं, वो रद्द होने के बाद अब हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने एक नया पैटर्न अपनाया है। जी हां, हम आपको बता दें कि अब जो परीक्षाएँ होंगी उसमें नोटा की तर्ज पर एक और क्वेश्चन है वो जोड़ दिया जाएगा, जिसमें वो क्वेश्चन है वो सभी स्टूडेंट्स को भरना होगा और उस क्वेश्चन में ये होगा कि इन जो ऑप्शन में जो चार क्वेश्चन होंगे उनके आगे जो पांचवा क्वेश्चन होगा उसमें ये भरना होगा कि इन चारों क्वेश्चनों का जो आंसर है उसने नहीं देना है या नहीं आता है। यानी कि सीधे तौर पर यह कहा जा सकता है कि क्वेश्चन है अब खाली नहीं छोड़े जाएंगे। और हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की भर्तियों को लेकर के जिस तरह से फर्जीवाड़ा हर रोज सामने आ रहा है उसको लेकर के हरियाणा सरकार की जहां किरकिरी हो रही है, वहीं हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने इस पूरे मामले को लेकर के नया पैटर्न अपनाया है। और हम आपको बता दें कि इस पैटर्न को लेकर के अब चुनाव में जिस तरह से नोटा की तर्ज पर एक बटन होता है, उसी तरह से परीक्षाओं में भी अब विकल्प है वो जारी होंगे। इनमें से परीक्षा देने वाले को हर एक पर टिक करना होगा, लेकिन कई बार परीक्षार्थी किसी और पर भी टिक नहीं करते हैं। अब चार की बजाय पांच विकल्प है वो दिए जाएंगे। इनमें पांचवा विकल्प नॉन अटेम्प्टेड का होगा, यानी, यानी सीधे तौर पर कहा जा सकता है कि यदि चारों विकल्प में से किसी को भी अटेम्प्ट नहीं किया है तो फिर भी पांचवें विकल्प को हर हाल में अटेम्प्ट करना होगा। यह ठीक नोटा की तर्ज पर होगा। हालांकि चुनाव में नोटा को दबाना जरूरी नहीं होता, लेकिन यहाँ पर चार ऑप्शन में से कोई नहीं हो तो फिर नॉट अटेम्प्टिंग हो जाएगा। यदि यह विकल्प भी टिक नहीं किया गया तो नेगेटिव मार्किंग होगी। यानी कि सीधे तौर पर यह कहा जा सकता है कि अगर ये विकल्प यूज नहीं किया है, यानी कि पांचवा क्वेश्चन है उस पर अगर चारों का आपने उत्तर सही नहीं दिया है या चारों का उत्तर आपने चारों खाली छोड़ दिए हैं तो पांचवा आपको टिक करना होगा, और पांचवा भी अगर आपने टिक नहीं किया है तो फिर नेगेटिव मार्किंग होगी, यानी कि परीक्षा आप पास नहीं कर पाएंगे, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग की तर्ज पर जो है आपके क्वेश्चन है वो काटे जाएंगे। जो सही होगा या जो गलत भर दिया है तो उसके हिसाब से नेगेटिव मार्किंग होगी। तो ये बड़ा फैसला है हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की ओर से, क्योंकि लगातार भर्तियों में जो प्रक्रिया हो रही थी और जो है चालीस जो है जो पद है उनके ऊपर जो तिरालीस सौ तिरपन सौ इक्कीस जो पदों पर जो भर्तियां थी वो कैंसिल कर दी गई थी। और अब जो है जो आ, सरकार है वो ये चाह रही है कि सीईटी के माध्यम से ही परीक्षाएं हैं अब आगे ली जाएंगी। और ये भी जो है कहा जा सकता है कि परीक्षा का समय है वो 10 मिनट है वो बढ़ा दिया जाए जाएगा, क्योंकि एसएससी ने निर्णय लिया है कि अब आयोग की लिखित परीक्षाओं में 10 मिनट अतिरिक्त समय दिया जाएगा ताकि परीक्षार्थी नोट अटेम्प्टिंग के विकल्प को अतिरिक्त समय में पूरा कर सकें। यानी पेपर को किसी भी सूरत में खाली नहीं छोड़ना होगा, क्योंकि परीक्षार्थी यह सवाल उठा सकते हैं कि उन्हें ऐसा करने का समय ही नहीं मिला, इसलिए समय है वो बढ़ा दिया गया है। और हम आपको बता दें कि बाईस हज़ार भर्तियां अभी पाइपलाइन में है, आयोग की तरफ से पाइपलाइन में फिलहाल करीब बाईस हज़ार भर्तियां हैं। इनमें मार्च के अंत तक प्रक्रिया है वो पूरी कर ली जाएगी, जिसके रिजल्ट भी घोषित कर दिए जाएंगे, क्योंकि इन भर्तियों को लेकर के परीक्षा हो चुकी है। जबकि इकतालीस हज़ार और भर्तियों को लेकर के सरकार सीईटी के बाद निर्णय लेगी, जो सीईटी पास करेंगे, जिस भी भर्ती के लिए परीक्षा देंगे उनको अतिरिक्त पाँच है वो विकल्प है वो लेके जाएंगे, ये कहा जा सकता है। और आयोग ने जो निर्णय लिया है कि नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी, उसको लेकर के अब निर्णय है वो लिया जाएगा। तो सीधे तौर पर यह कहा जा सकता है कि भर्तियों में लगातार हो रही किरकिरी के बाद हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की ओर से ये बड़ा निर्णय लिया गया है कि अब जो है एक अलग क्वेश्चन दिया जाएगा नॉन अटेम्प्टेड, और उसको जो है अटेम्प्ट है वो करना होगा। यानी कि नोटा की तर्ज पर हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने ये पैटर्न है वो अपनाया है ताकि आ, पेपर है वो खाली ना छोड़े जाएं, यानी परीक्षाएं हैं, क्योंकि सीधे तौर पे ये सवाल उठ रहे थे, चाहे हरियाणा पुलिस की बात करें चाहे महिला कांस्टेबल की बात करें, क्योंकि OMR सीट है वो खाली रखी गई थी, उसका तोड़ है हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने निकाल लिया है। तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कर दीजिए। हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की ओर से जुड़ी हुई तमाम जानकारियां हम आपको लगातार देते रहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया।